जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है Seibei Classes में। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास टेंथ का हिस्ट्री। ये चेट ये चैप्टर नंबर छः हो जाएगा, जिसका नाम है शहरीकरण एवं शहरी जीवन। इस चैप्टर से जितने भी VVI question हैं वो सारे VVI question को इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है, सामंती व्यवस्था से हटकर किस प्रकार की शहरी व्यवस्था की प्रवृत्ति बढ़ी? तो किस प्रकार की शहरी व्यवस्था की प्रवृत्ति बढ़ी? प्रगतिशील प्रवृत्ति। अगला क्वेश्चन है, शहर को आधुनिक व्यक्ति का किस प्रकार का क्षेत्र माना जाता है? तो किस प्रकार का क्षेत्र माना जाता है? प्रभाव क्षेत्र माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, अस्थायी कृषि के प्रभाव से कैसा जमाव संभव हुआ? तो कैसा जमाव संभव हुआ? संपत्ति का जमाव संभव हुआ। अगला क्वेश्चन है, एक प्रतियोगी एवं उद्यमी प्रवृत्ति से प्रेरित किस प्रकार की अर्थव्यवस्था लागू की गई? तो किस प्रकार की अर्थव्यवस्था लागू की गई? मुद्रा प्रधान अर्थव्यवस्था। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक काल में औद्योगिकरण ने किसके स्वरूप को गहन रूप से प्रभावित किया? तो किसके स्वरूप को गहन रूप से प्रभावित किया? शहरीकरण। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है? तो सबसे अधिक जो होता है महानगर में होता है। अगला क्वेश्चन है, 1810 से 1880 ईस्वी तक लंदन की आबादी 10 लाख से बढ़कर कहाँ तक पहुंची? तो कहाँ तक पहुंची? 40 लाख तक पहुंची। अगला क्वेश्चन है, लंदन में, अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, लंदन में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा कब लागू हुई? तो कब लागू हुआ था? 1870 में लागू हुआ था। अगला क्वेश्चन है, कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया? तो कौन सा सामाजिक वर्ग? मध्यम वर्ग हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण हुआ? तो किस वर्ग का शोषण हुआ? पूंजीपति वर्ग के द्वारा श्रमिक वर्ग का शोषण हुआ। अगला क्वेश्चन है, गार्डन सिटी की अवधारणा किसने विकसित की थी? तो किसने विकसित की थी? एबेनेजर हावर्ड ने विकसित की थी। अगला क्वेश्चन है, लंदन में भूमिगत रेल किस वर्ष आरंभ हुई? तो किस वर्ष आरंभ हुई थी? अठारह में आरंभ हुई थी। अगला क्वेश्चन है, बम्बई किस वर्ष प्रेसिडेंसी की राजधानी बनाई गई? तो किस वर्ष बनाई गई थी? 1819 में बनाई गई थी।
अगला क्वेश्चन है, आधुनिक शहरी का उदय सबसे पहले कहाँ हुआ? तो कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, इंग्लैंड में चार्टिस्ट आंदोलन कब आरंभ हुआ? तो कब आरंभ हुआ? 1838 में आरंभ हुआ। अगला क्वेश्चन है, एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में सिंगापुर का उदय किस वर्ष हुआ? तो किस वर्ष हुआ? 1945 में, 1965 में हुआ। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बम्बई में किराया कानून किस वर्ष लागू किया गया? तो किस वर्ष लागू किया गया? 1918 में लागू किया गया। अगला क्वेश्चन है, फाहियान के अनुसार पाटलिपुत्र नगर वाले प्रतिवर्ष बुद्ध और बोधिसत्व का जुलूस कितने रथों पर निकालते थे? तो कितने रथों पर निकालते थे? 20 रथों पर निकालते थे। अगला क्वेश्चन है, पटना में गोलघर का निर्माण किस वर्ष किया गया? तो किस वर्ष किया गया था? 1786 में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, लंदन में रैन बसेरे किनके लिए बनाए गए? तो किनके लिए बनाए गए थे? बेसहारा लोगों के लिए। अगला क्वेश्चन है, संयमता आंदोलन किस महानगर में चलाया गया? तो किस महानगर में चलाया गया था? लंदन में चलाया गया था। अगला क्वेश्चन है, लंदन में गार्डन सिटी की योजना किन लोगों के लिए बनाई गई? तो किन लोगों के लिए बनाई गई थी? अमीर लोगों के लिए बनाई गई थी। अगला क्वेश्चन है, गार्डन सिटी की योजना किसने बनाई? तो किसने बनाई थी? एबेनेजर हावर्ड ने बनाई थी। अगला क्वेश्चन है, बम्बई की चौल किस प्रकार की इमारत थी? तो बम्बई की चौल किस प्रकार की इमारत थी? बहुमंजिला इमारत थी। अगला क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के ने निम्नलिखित में किस फिल्म का निर्माण किया? तो किस फिल्म का निर्माण किया था? राजा हरिश्चंद्र का निर्माण किया था। अगला क्वेश्चन है, मगध साम्राज्य की प्राचीनतम राजधानी कहाँ स्थित थी? तो कहाँ स्थित थी? राजगिरी में स्थित थी। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक नगरों का विकास कब से हुआ? तो कब से हुआ? औद्योगिक क्रांति से हुआ। अगला क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र किसके शासनकाल में मगध की राजधानी बना? तो किसके शासनकाल में बना था? उदयन के समय में बना था। अगला क्वेश्चन है, मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र की यात्रा किसके समय में की थी? तो किसके समय में की थी? चंद्रगुप्त मौर्य के समय में की थी। अगला क्वेश्चन है, विशाल स्नानागार कहाँ बना? तो कहाँ बना था? मोहनजोदड़ो में बना था, यानी ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं तक समाप्त होता है। कल के वीडियो में हम लोग इसके अगले चैप्टर को देखेंगे।